आज की इस वीडियो में बात करेंगे b.a 5th semester के सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के सेकेंड पेपर के most important question and answer के बारे में। जिन भी छात्रों की परीक्षा समाजशास्त्र की सेकेंड पेपर की होने वाली यानी कि सोशियोलॉजी सेकेंड पेपर की, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, आपके एग्जाम के लिए सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, क्योंकि इस प्रश्न में मैंने क्वेश्चन के साथ उसका उत्तर भी तैयार किया ताकि आपको एग्जाम में तैयारी करने में आपको काफ़ी हेल्प मिले। तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे। तो आज की इस वीडियो का सबसे पहला जो प्रश्न है भैया वो है कि सामाजिक सर्वेक्षण बताइए। तो सर्वा-, सामाजिक जो सर्वेक्षण होता है उसके बारे में आपको लिखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आपके एग्जाम के नज़रिए से मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कई बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है, ठीक है। और चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो इसका उत्तर लिखना है कि सामाजिक सर्वेक्षण जो है वो प्रणाली है या फिर वो सिस्टम है जो किसी सामाजिक जीवन या सामाजिक घटना का वैज्ञानिक पद से, ठीक है, निरीक्षण करता है। मतलब कि स-, सर्वेक्षण का मतलब आप लोग समझ ही गए होंगे, किसी चीज़ का सर्वेक्षण या फिर आप लोग एक तरीके से निरीक्षण शब्द तो सुना होगा ना, सेम उसी का अपोजिट होता है। ओके, आप भी किसी न किसी समाज में रह रहे हैं और हम भी किसी न किसी समाज में रह रहे हैं और इंसान, हर इंसान जो किसी न किसी समाज में रह रहा है, ठीक है। तो उस चीज़ का अध्ययन करना और प्लस जो समाज में कुछ भी घटनाएँ होती रहती हैं, चाहे वो मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में, ठीक है, कोई मान लीजिए कि वो गांव छोड़कर शहर चला गया, फिर शहर छोड़कर कहीं पर भाग गया, फिर या फिर किसी ने आत्महत्या कर ली, ठीक है, या फिर मान लीजिए, ए, किसी ने लड़ाई कर ली, ठीक है, या फिर कि, किसी चीज़ में कोई प्रोग्राम हुआ, ठीक है, या फिर मान लीजिए कोई लड़की लड़का भाग गया, तो ये सब क्या है, एक तरीके की घटनाएँ हुआ करती हैं, ठीक है। या फिर मान लीजिए कि किसी से लड़ा-, लड़ाई हो गई, या फिर किसी का, अ, ठीक है, एक्सीडेंट हो गया, विभिन्न प्रकार की जो घटनाएँ होती हैं समाज में, ठीक है, उनका वैज्ञानिक पद्धति से, ठीक है, निरीक्षण करना ही सामाजिक सर्वेक्षण कहलाता है। ये चीज़ें अलग-अलग, ठीक है, परिभाषाओं के अनुसार अलग-अलग हो सकती हैं। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि कोई जब, अ, ठीक है, प्रोसेस होता तो गांव में सर्वेक्षण करने के लिए लोग आते हैं, ठीक है, कि आपके घर में कितने लोग हैं, कितने सदस्य हैं। तो ये सब प्रोसेस कुल मिला के सब जितने भी प्रकार के सब सर्वेक्षण होते हैं, निरीक्षण होते हैं, इनका जो वैज्ञानिक तरीके से एक अध्ययन होता है, serial wise step by step, उसको हम लोग, ठीक है, सर्वेक्षण, ठीक है, सामाजिक सर्वेक्षण या फिर सा-, सामाजिक निर-, ठीक है, निरीक्षण कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा। सामाजिक सर्वेक्षण को, अ, और अधिक स्पष्ट रूप से समझने के लिए विभिन्न विद्वानों द्वारा अलग-अलग परिभाषाएं प्रस्तुत की गई हैं। जैसे कि एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है बोगार्ड्स। इन्होंने कहा कि मोटे तौर पर एक सामाजिक सर्वेक्षण एक विशेष क्षेत्र के लोगों के रहन-सहन तथा कार्य करने की व्यवस्थाओं से संबंधित तथ्यों को संकलित करता है। मतलब कि जो लोग रह रहे हैं, काम धंधा कर रहे हैं, कैसे उनका जीवन व्यतीत हो रहा है, क्या कार्य कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, उन सभी चीज़ों की व्यवस्थाओं से संबंधित जो फैक्ट निकलते हैं उनको संकलित किया जाता है सामाजिक सर्वेक्षण में, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा। बाकी अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग परिभाषा दी है, जो आपको बेटर लगे, जो आपको अच्छे से समझ में आए वो तैयार कर लीजिएगा, लेकिन कुल मिला के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ये। ओके, चलिए अब अगला प्रश्न है कि भैया, आ, प्रयोगात्मक शोध, ठीक है, ए, पर ठीक है, प्ररचना किसे कहते हैं, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, तो इसके बारे में भी जानते हैं। इसका उत्तर लिखना है कि सामाजिक विज्ञानों में प्रयोगात्मक अनुसंधान यानी किसी चीज़ को रिसर्च करने की जो सिस्टम होता है, मान लीजिए जैसे कि बहुत बहुत कंपनियां होती, बहुत बहुत, ठीक है, वैज्ञानिक लोग होते हैं, वो कैसे रिसर्च करते हैं, ठीक है, किसी चीज़ को रिसर्च ही तो करते हैं, ठीक है, तभी तो वो चीज़ आगे चल के, जैसे कि मान लीजिए कि उन्होंने कोई रिसर्च की जिससे मोबाइल बना, कंप्यूटर बना, या फिर किसी कोई मशीन बनी, या फिर किसी अन्य चीज़ों में उन्होंने रिसर्च किया, ठीक है, और उस चीज़ों को समझा कि हाँ इससे ये चीज़ हो सकता है, जैसे कि खेतों में बहुत सारी खाद पड़ती है, या फिर मान लीजिए कि जो बाइक आप लोग चलाते हैं इसमें इन्होंने रिसर्च किया कि हाँ भैया ये ऐसे होगा तब इसमें बाइक में लाइट जलेगी, या फिर ऐसे सेल्फ से स्टार्ट होगी, तो ये सब क्या है, रिसर्च ही तो है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग इसके बारे में लिखेंगे। कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, और काफ़ी बार आ चुका है, तो इस पर जरूर फोकस करना आप लोगों को, ठीक है। तो सामाजिक विज्ञानों पर प्रयोगात्मक अनुसंधान पद्धति विज्ञान की प्रयोगशाला के शास्त्रीय पद्धति का प्रयोग एवं अनुकूल है। यह समस्त विधियों, ठीक है, ये समस्त विधियों में सर्वाधिक निश्चित, वस्तुनिष्ठ एवं कठिन पद्धति है। इसके द्वारा ज्ञान उच्च कोटि की प्रामाणिकता पर आधारित और शुद्ध होता है। और एक विद्वान है जिनका नाम है एकॉफ, इन्होंने कहा है कि भैया परीक्षण अथवा प्रयोग एक क्रिया है और प्रक्रिया है जिसमें हम पूछताछ करते हैं। बस इतना लिखेंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ओके, ठीक है। सारणीयन ये कभी कदार आता है, फिलहाल तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि दत्त प्रकरण के अंतर्गत दत्तों का संपादन, वर्गीकरण, श्रेणीकरण तथा संकेतीकरण के पश्चात सारणीयन की प्रक्रिया शुरू होती है। सारणीयन का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, कोई भी डेटा है, कोई भी नाम है, या फिर कोई भी किसी चीज़ के गांव के लोगों के नाम है, या फिर संख्या है, या फिर किसी चीज़ का सारणी बनाना, ठीक है, किसी चीज़ की सारणी बनाना वही होता है सारणीयन, ठीक है। तो बेसिक सा परिचय इतना लिखेंगे, फिलहाल इतना महत्वपूर्ण नहीं, ठीक है। संकेतीकरण ये भी कभी कदार आता है, तो आप चाहें तो इसको भी पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन है, लेकिन फिलहाल मैंने सोचा कि रख लेते क्वेश्चन में क्या पता फंसी जाए। अनुसूची ये कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो इसके बारे में जरूर जानेंगे अनुसूची के बारे में, ठीक है। तो अनु-, अनुसूची का उत्तर लिखेंगे कि अनुसूची अनेक प्रश्नों की एक ऐसी लिखित सूची है जिसे लेकर अध्ययनकर्ता उत्तरदाता के पास स्वयं जाता है और विभिन्न प्रश्नों को पूछकर, अ, स्वयं ही उनके उत्तरों का आलेखन करता है। इसका तात्पर्य यह है कि अनुसूची को उत्तरदाता के पास डाक द्वारा कभी भी प्रेषित नहीं किया जा सकता, बल्कि यह साक्षात्कार एक सरल माध्यम है, ठीक है। और इसकी जो परिभाषा है वो एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है गुड, ठीक है, गुडे एवं हैट। इन्होंने कहा है कि अनुसूची प्राय एक प्रश्नों के समूहों के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला नाम है जो एक साक्षात्कारकर्ता द्वारा अन्य व्यक्तियों से आमने सामने की स्थिति में पूछे और भरे जाते हैं। तो सिंपल सा एक मैं बहुत बड़ा उदाहरण देने जा रहा हूं, इससे आप लोग समझ जाएंगे, ठीक है। बहुत बड़ा उदाहरण है अनुसूची। जैसे कि आपने देखा होगा कि कोई बुक आप लोग खरीदते हैं, क्या खरीदते हैं? बुक खरीदते हैं, ठीक है। तो उसमें सबसे पहला जो प्रश्न लिखा रहता है उसमें ये लिखा रहता है, क्या लिखा रहता है, क्या लिखा रहता है? सबसे पहला जो पेज होता है उसमें यही सब लिखा रहता है कि मान लीजिए कि भैया इसमें लिखा रहता है कि जो, ठीक है, एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं, यहाँ पर लिखा है कि भैया मान लीजिए कि कबीरदास जी का जीवन परिचय, तो यहाँ पर उसके सामने लिखा रहेगा कि भैया ये आपको पेज नंबर पाँच पे मिलेगा, ठीक है, कबीरदास जी का जीवन परिचय। फिर लिखा रहेगा तुलसीदास का जीवन पेपर, मतलब जीवन परिचय। फिर यहाँ पर डॉट लिखा रहेगा कि भैया ये आपको मिलेगा, जब आगे पलटेंगे तो ये आपको मिलेगा सात नंबर पेज पे। यहाँ लिखेगा रहीम दास जी का जीवन परिचय, ठीक है, तो रहीम दास के आगे लिखा रहेगा दस नंबर पेज। यानी इसका मतलब ये हुआ कि कबीर दास जी का जो जीवन परिचय है, जब आप कोई बुक है, कोई किताब है, हर किताब में मेंशन होता है कि अगर मान लीजिए कोई बुक है, सीरीज है, क्वेश्चन बैंक है, कुछ भी है, तो उसमें सबसे पहले पृष्ठ पे लिखा रहता है जिस भी चीज़ के बारे में उसमें बताया गया उसकी हेडलाइन यानी कि मुख्य चीज़ है जिसको अनुसूची के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर लिखे रहेगा भैया जी जो कबीर दास जी इनका जीवन परिचय, अगर बुक को आप आगे पलटेंगे, बुक तो बड़ी मोटी रहती है, तो उसमें पाँच नंबर पेज होगा, वहाँ पर कबीर दास जी का जीवन परिचय लिखा रहेगा। फिर अगर आपको तुलसीदास जी का जीवन परिचय पढ़ना है, ठीक है, तो आगे फर्स्ट पेज पे ही आपको लिखा रहेगा भैया ये आपको सात नंबर पेज पे जाना पड़ेगा, बुक को पलट पलट के एक एक पन्ने, तब आपको सात नंबर पेज पे ये मिलेगा, ठीक है। वहीं पर रहीम दास जी का जीवन परिचय लिखा रहेगा, तो रहीम दास जी का जीवन परिचय बताया जाएगा भैया दस नंबर, तो दस नंबर पेज आप लोग खोलेंगे एक एक करके या फिर जैसे भी खोले, ठीक है, तो दस नंबर पेज पे आपको रहीम दास जी का जीवन परिचय मिलेगा, ठीक है। इसी तरह मान लीजिए कि, ठीक है, घनानंद जी का आप लोगों का जो जीवन परिचय वो आपको मिले जाके पंद्रह नंबर पेज पे, तो आप पंद्रह पेज पलटेंगे। तो यही होती अनुसूची, यानी कि जो सबसे पहले बुक सीरीज क्वेश्चन बैंक में जो अनुसूची एक बनाई जाती है कि कौन से पेज पे क्या बताया गया, उसे ही हम अनुसूची कहते हैं। बहुत बड़ा उदाहरण है, इसके बारे में लिख देंगे तो पक्का हमेशा फंसता, तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। माध्यिका, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कभी-कभी आता है, हमेशा तो नहीं आता, तो आप पढ़ लेंगे और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी टॉप लेवल का, कई बार आ चुका कि सामाजिक अनुसंधान के चरण बताइए। तो सामाजिक अनुसंधान यानी रिसर्च, सोशल, ठीक है, सोशल या फिर सोशोलॉजी के रिसर्च के जो, ठीक है, पॉइंट होते हैं, ठीक है, स्टेज होते हैं, उनके बारे में आपको बताना है। तो सामाजिक अनुसंधान के प्रमुख सोपान प्रस्तुत हैं, प्रमुख चरण। तो नंबर एक पे देखिए लिखा है कि विषय निर्वचन, और दो, नंबर दो पे लिखा अनुसंधान के क्षेत्र का निर्धारण करना कि कौन-कौन से क्षेत्र में हमें भाई रिसर्च करना है। और अगला है कि साहित्य का, ठीक है, पुनर्लोको, ठीक है, पुनर्अवलोकन, मतलब कि साहित्यिक जो पूछे पीछे जो मान लीजिए रचनाएं रची जा चुकी, जैसे तुलसीदास, कबीरदास, रहीम दास जी की, ठीक है, तो इन सभी के जो मतलब कि जो उन्होंने लिखा उसके बारे में अच्छे से फिर से समझना और उसमें कुछ जो मतलब और अच्छा हो सकता है वो चीज़ एडिट करना, यानी कि उसके बारे में अच्छे से जानकारी लेना और फिर से उसको दोबारा से उसमें जो चीज़ संशोधन होने वाला हो संशोधन करके फिर से वो चीज़ आप प्रस्तुत करें, ठीक है, उसे कहते हैं, ठीक है, पुनर्अवलोकन करना। क्षेत्र यानी कि जो क्षेत्र होते हैं उनका सर्वेक्षण करना, इकाइयों को निर्धारित एवं परिभाषित करना, ठीक है, प्रापक कल्पना का निर्माण करना, सूचनादाताओं का चयन करना, ठीक है, सूचना स्रोतों का निर्धारण करना, अनुसंधान की पद्धति, ये होते हैं सामाजिक अनुसंधान के कुछ चरण जिनको आपको ध्यान रखना, कई बार आ चुका है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच से आठ याद कर लेना है बस, ओके, बस इतने ही आते हैं लिखने के लिए अति लघु उत्तरे में, ओके। लघु उत्तरे में आया तो भैया दे ज़्यादा डिटेल में आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। अगला प्रश्न एक भैया प्रश्नावली के बारे में बताइए, ये भी कई बार आ चुका है प्रश्न, ठीक है, परीक्षा में। प्रश्नावली की बेहतरीन परिभाषा मैं आप लोगों के समस्त प्रस्तुत करने जा रहा हूं, जो कि आपके रग रग में भर जाएगा। तो प्रश्नावली का सिंपल सा मतलब ये होता है, प्रश्नावली का मतलब ये होता है प्रश्नों या कथनों का ग्रुप या फिर समूह, जिसके माध्यम से व्यक्ति से पूछकर, यानी कि आप हमसे जो व्यक्ति हम लोग हैं, ठीक है, इससे पूछकर सूचनाएं एकत्र की जाती हैं। क्या की जाती हैं? जो डेटा होता है समाज का या फिर कहीं का, ठीक है, उस चीज़ को, डेटा को एकत्र किया जाता है, यानी कि एक जगह। और प्रश्नावली अनुसंधान करने का एक औजार है, यानी कि रिसर्च करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है, औजार है, जिसमें लोगों से सूचना एकत्र करने के लिए उनसे बहुत से प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी प्रोसेस को हम आप लोग प्रश्नावली कहेंगे। यानी कि जो प्रश्न हो, प्रश्नावली होता है बहुत सारे प्रश्नों और कथनों का समूह होता है, जिसके माध्यम से लोगों से भैया क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि हम आप लोगों से जब परीक्षा आप लोग देने जाते हैं तो उसमें बहुत सारे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि नहीं, ठीक है, और उन क्वेश्चनों का उत्तर आप लोग कहीं लिखते हैं, जैसे कि पेपर देने आप गए, ठीक है, तो एक पेपर मिला आप लोगों को, ठीक है, तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चन रहते हैं, तो वो क्वेश्चन मतलब कि आपकी वो प्रश्नावली हो गई। जब आप उत्तर लिखते हैं तो वो जहां पर आप लोग उत्तर लिखते हैं तो वो एक तरीके से क्या हो रहा है, सूचना एकत्र हो रहा है, ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम लोग प्रश्नावली कहेंगे, ठीक है। बाकी आप इसी तरह लिखेंगे, ठीक है, कि प्रश्नों या कथनों का समूह होता है प्रश्नावली, जिसके माध्यम से व्यक्ति से सूचनाएं पूछकर एकत्र यानी कि इकट्ठा की जाती हैं। प्रश्नावली अनुसंधान करने का, का बहुत बड़ा औजार है, जिसमें लोगों से सूचना एकत्र करने के लिए उनसे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। परीक्षा आप देने जाते हैं तो आपसे भी बहुत सारे प्रश्न वहां पर आते हैं क्वेश्चन में, तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर बिल्कुल सिंपल परिभाषा में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि साक्षात्कार, कई बार प्रश्न ये भी आ चुका है तो इसको भी ध्यान देंगे, ठीक है। तो साक्षात्कार एक ऐसी व्यवस्थित प्रक्रिया है जिसमें साक्षात्कारकर्ता एवं साक्षात्कृत के माध्य किसी विशिष्ट उद्देश्य को सामने रखकर परस्पर आमने सामने, ठीक है, संवर्ता वार्तालाप अथवा उत्तर प्रत्युत्तर होता है। साक्षात्कार की प्रमुख विशेषताएं निम्नवत हैं, जो कि आपको पढ़ लेना, काफी हेल्पफुल क्वेश्चन कई बार आ चुका है। कुल मिला के इसका उत्तर आपको तैयार करना हार्ड लेवल क्वेश्चन है। माध्य वाला क्वेश्चन कभी कदार आता है। सामाजिक अनुसंधान ये कई बार आ चुका है, तो इसके बारे में जरूर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सामाजिक अनुसंधान की परिभाषा टॉप लेवल का क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। और सामाजिक अनुसंधान का महत्व भी कई बार आ चुका है, तो इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और सामाजिक अनुसंधान शोध से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा फंसता है, तो इसको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, ओके।
ओके, अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसकी ओर बढ़ेंगे, वर्णनात्मक शोध प्रारूप, ये कई बार आ चुका है, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। और वैयक्तिक अध्ययन पद्धति ये भी कई बार आ चुका है, इसका भी उत्तर पढ़ेंगे, नीचे उत्तर भी दिया गया है, ठीक है। समय ज़्यादा इसलिए है नहीं, इसलिए मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहा हूँ, ठीक है। सहभागी अवलोकन ये भी कभी कदार आ जाता है, तो इस पर आप फोकस कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन तुलनात्मक पद्धति, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, तुलनात्मक पद्धति, ठीक है। और अगला केंद्रीय प्रवृत्ति, ये कभी कदार आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी बिंदु रेखाएं ये भी कभी कदार आता है, देव दर्शन ये भी कभी कदार आता है, सन, ठीक है, संरचित प्रश्नावली कई बार आ चुका, तथ्य, ये दोनों क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं, तो इनको फोकस करना है, ठीक है। और बहुलक भी कई बार आ चुका है, तो इस पर भी आपको तैयार कर लेना, उत्तर आपके समस्त है, ठीक है। क्वेश्चन तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन आपको कौन से तैयार करने ये आपको, ठीक है, मेन चीज़ जानकारी होनी चाहिए, ओके। और ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका, साक्षात्कार अनुसूची या फिर साक्षात्कार से जुड़ा क्वेश्चन पक्का फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ जो क्वेश्चन आंसर की है ये हम आपको टेली व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। जो छात्र में मैसेज करेंगे इन्हीं पे आप तैयारी कर लीजिएगा। मैं ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा, लेकिन आप इतने नंबर पा जाएंगे इसी वीडियो, मात्र अगर इसी वीडियो को आप देख रहे हैं और इसमें दिए गए क्वेश्चन आंसर को तैयार कर रहे हैं तो आप अच्छे नंबर पा जाएंगे। कुल मिला के आप पासिंग मार्क पक्के हैं इस वीडियो से, इसमें जो क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं, ठीक, बस इतना कह सकते हैं। ये नहीं कहेंगे कि आप टॉप करेंगे, लेकिन पासिंग मार्क पक्के हैं। जय हिंद।